Hello everyone, this is Manoj, English coach. Welcome to Love English. और आज के लेसन में Quality चैप्टर की समरी को डिस्कस करेंगे। Now let's get started. Gessler brothers and the art of boot making. Gesslers भाई और उनकी जूते बनाने की कला। The author had known the shoemaker for many years because he used to make boots for his father. जो लेखक हैं वो शू मेकर को, जो जूते बनाते हैं उनको बहुत साल से जानते हैं क्योंकि वो उनके फादर के लिए भी जूते बनाया करते थे। Mister Gessler was the shoemaker who lived with his elder brother in their shop in London. जो मिस्टर गेसलर हैं वो एक शू मेकर है, जूते बनाने वाले हैं, जो अपने बड़े भाई के साथ एक दुकान में रहते हैं और दुकान लंदन में है। The shop didn't have any signs apart from the name of the Gessler brothers. और जो दुकान थी उसके आगे कोई भी साइन नहीं लगा हुआ था, बस उनके नाम दुकान के आगे गेसलर ब्रदर्स लिखा हुआ था। He used to make boots only on orders, और वो जब ऑर्डर मिलने पे ही सिर्फ जूते बनाए। Once the author questioned Mister Gessler, और एक बार लेखक ने गेसलर से पूछा, if it wasn't awful to make those shoes perfectly fitting into the feet they were meant for. उन्होंने ये पूछा गेसलर से कि वो जो भी जूते बनाते हैं वो उनको बेकार तो नहीं लगते, और वो जो भी जूते परफेक्टली बनाते हैं हमेशा जिस जिन पैरों के लिए बनाते हैं वो, तो क्या उनको बनाने की जो प्रोसेस है उनको ऑफुल अजीब तो नहीं लगता है या बेकार तो नहीं लगता है। The man answered with a heavy German accent that it's an art. और फिर मिस्टर गेसलर ने जर्मन एक्सेंट में, जर्मन बोली में, जो लहजा होता है बोलने का जर्मन में, तो उन्होंने बोला कि ये एक आर्ट है, ये एक कला है जूते बनाने की, जो फिटिंग जो जूते होते हैं वो बनाने की कला है। Mister Gessler will be engrossed in his boot making art most of the time and won't talk much with his customers. जो मिस्टर गेसलर है जो अपनी बूट जूते बनाने में बहुत ही ज़्यादा लीन हो जाते हैं। इनग्रोज का मतलब होता है जब आप किसी चीज़ में बहुत ज़्यादा बिजी हो जाते हो, लीन हो जाते हैं आप, तो इतने लीन हो जाते थे अपने जूते बनाने में कि वो कस्टमर से ज़्यादा बात नहीं करते थे। He strongly admired every piece of materials he used to work with, और वो बहुत ही ज़्यादा बहुत ज़्यादा जो मटेरियल्स, जिन मटेरियल्स की मदद से वो जूते बनाते थे उनकी बहुत ज़्यादा तारीफ करते थे वो। The boots made by Gessler brothers were of supreme quality and lasted very long. और जो गेसलर ब्रदर्स जो जूते बनाते थे वो बहुत ही हाई क्वालिटी के, अच्छी क्वालिटी के होते थे, जो कि बहुत लंबे समय तक चलते थे। But in one occasion the author had a different experience. पर एक बार क्या हुआ, जो ऑथर है, जो लेखक है, उनको बहुत ही अलग सा एक अनुभव हुआ, एक्सपीरियंस हुआ। He complained about it to Mister Gessler, और फिर उन्होंने उस चीज़ के लिए कंप्लेन किया मिस्टर गेसलर से। To this the old man promised that he will repair the shoe and if could not he will return the money to the author. फिर मिस्टर गेसलर ने प्रॉमिस किया कि वो उनके जूते को रिपेयर करेंगे, अगर वो रिपेयर नहीं कर पाए तो उनको वो पैसे वापस दे देंगे। Near Gessler's grief and the hard times in his life. Gessler का दुख और जो कि मुश्किल समय उनके जो लाइफ में आया, अब हम उसको डिस्कस करते हैं। On one occasion, while placing an order for a shoe, the author was a bit absent-minded. एक बार क्या हुआ कि जब लेखक अपना ऑर्डर दे रहे थे जूते के लिए, तो जो ऑथर का उस टाइम दिमाग थोड़ा काम नहीं किया। एब्सेंट माइंडेड का मतलब है जो आप दिमाग से काम नहीं करते हैं। He was wearing a pair of boots bought in an emergency from a large shop. तो उन्होंने एक जूते पहन रखे थे और वो जूते उन्होंने एक इमरजेंसी में खरीदे थे, एक बहुत बड़ी दुकान से। जब इमरजेंसी आई होगी तब उन्होंने वो जूते खरीदे थे। Mister Gessler looked carefully and pressed at a point where the left boot wasn't comfortable. फिर मिस्टर गेस्लर ने बहुत ही ध्यान से जूतों को देखा, फिर उन्होंने उस एक पॉइंट, जो जूते के पॉइंट को दबा के देखा जहाँ पे जो लेफ्ट जूता था, जो लेफ्ट पैर में पहनते हैं, उल्टे पैर में पहनते हैं, वो वहाँ पे वो कंफर्टेबल नहीं था। With a sad face he commented that it hurts the customers but still the big firms don't have any self respect. फिर उन्होंने सैड फेस से बहुत ही दुखी मन से बोला कि जो ये बड़ी कंपनियां होती, जो बड़ी बिग फर्म्स यानी कंपनियां जो होती हैं, उनको कस्टमर की सेल्फ रिस्पेक्ट से कोई मतलब नहीं होता है, ठीक है। और ये देख के वो बहुत ही ज़्यादा दुख होते हैं, दुखी होते हैं। They lure customers with their advertisements and not with their works. और उन्होंने मिस्टर गेस्लर ने ये भी बोला कि वो कस्टमर्स को अपनी तरफ लुभाते हैं। ल्योर का मतलब होता है लुभाना, और बड़े बड़े एडवर्टीजमेंट से वो लोग कस्टमर्स को लुभाते हैं, वो अपने काम से नहीं लुभाते हैं। Because of this Mister Gessler was losing on business. और इसी वजह से जो मिस्टर गेस्लर है उनका जो बिजनेस है वो हल्का पड़ रहा है, मंद पड़ रहा है। The author had heard has heard such things for the first time from Mister Gessler. He felt bad and ordered many pairs of boot instantly. जब लेखक ने ये सुना तो उनको बहुत ही बेकार लगा, और क्योंकि वो पहली बार सुन रहे थे मिस्टर गेस्लर को ये वाली बात करते हुए, तो उनको बहुत बेकार लगा और उन्होंने बहुत सारे जूते जल्दी वहां से ऑर्डर करवा लिए। After several months he went to their shop again. बहुत महीनों के बाद वो दोबारा से उनकी शॉप में, दुकान में गए। But this time he mistook Mister Gessler for his elder brother. जब वो इस बार दुकान में गए तो उन्होंने मिस्टर गेस्लर को, उनके जो बड़े भाई थे उसको मिस्टर गेस्लर उन्होंने समझ लिया। After a while he realized his mistake and learned that the elder brother had passed away. थोड़ी देर के बाद ऑथर को रियलाइज हुआ कि जो जो उनके बड़े भाई हैं वो उनकी मृत्यु हो चुकी है, वो गुजर चुके हैं। He again ordered many pairs of uh, shoes and soon after that he left for abroad. फिर लेखक ने दोबारा से बहुत सारे जूते का ऑर्डर दिया वहां से और फिर उसके बाद वो विदेश चले गए। आफ्टर रिटर्निंग बैक, जब वो वापस आए, he went to his favourite boot shop again. वो दोबारा से अपनी फेवरेट बूट शॉप में गए। This time Mister Gessler looked more aged this time. और इस बार जो मिस्टर गेस्लर थे वो और ज़्यादा बूढ़े नजर आए। Only a year had passed, but from his face it appeared as though he had covered a journey of a decade.
क्योंकि सिर्फ एक ही साल बीता था और उनके चेहरे को देख के ऐसे लग रहा था कि दस साल हो चुके हैं। The artist's end but with a bitter truth. जो आर्टिस्ट था उनका एंड हुआ एक कड़वे सच के साथ। Mister Gessler failed to recognise the author. तो मिस्टर गेस्लर हैं, उन्होंने लेखक को बिल्कुल भी नहीं पहचाना। The author as usual placed his orders and this time the boots were better than ever. फिर से लेखक ने ऑर्डर दिया अपने जूते को और इस बार के जो जूते थे पहले से बहुत ही ज़्यादा बेहतर थे। The author one evening went personally to thank Mister Gessler for such a splendid work. क्योंकि इस बार के जूते बहुत अच्छे थे तो वो जो ऑथर हैं वो एक शाम पर्सनली मिस्टर गेस्लर को बहुत ही अच्छे काम के लिए, उम्दा काम के लिए, स्प्लेंडेड का मतलब तो उम्दा काम के लिए thank you बोलने गए। But the name plate was missing from the shop. पर इस बार जो नेम प्लेट थी वो शॉप पे, दुकान पे थी नहीं। He found an Englishman inside. दुकान के अंदर उन, उन्हें एक अंग्रेज नजर आया। The man informed him that Mister Gessler had passed away and had taken up the shop. आदमी ने ये इन्फॉर्म किया कि जो मिस्टर गेस्लर उनकी मृत्यु हो चुकी है। पास्ड अवे का मतलब था गुजर जाने, मृत्यु होना, और उन्होंने उस दुकान को ले लिया है। The man further added that Mister Gessler died of starvation. और उन्होंने ये भी बताया जो मिस्टर गेस्लर है वो भुखमरी के कारण मर गए। The man used to make all the boots himself. उन्होंने ये बताया कि जो वो मिस्टर गेस्लर थे वो खुद से ही सारे जूते बनाते थे। He never allowed anyone else to touch them. उन्होंने कभी भी दूसरों को जूते टच करने दिए ही नहीं, छूने दिए ही नहीं। Use the finest quality leather. उन्होंने बहुत ही अच्छे किस्म के जो लेदर चमड़े वो यूज करते थे। And worked hard day and night. और दिन रात बहुत हार्ड वर्क करते थे। To complete the orders in time, order को पूरा करने के लिए। He made the best boots in London. और लंदन में सबसे अच्छे जूते यही बनाए, इन्होंने ही बनाए हैं। With the finest leather, yet he lost it to competition. बहुत अच्छे चमड़े का यूज करके बहुत अच्छे जूते बनाए, पर वो फिर भी कंपटीशन से हार गए। Everything that he earned went on paying rent for the shop. और जो भी उन्होंने अर्न किया, कमाया, वो दुकान के रेंट में चला गया, किराए में चल गया। एंड ऑन बाइंग लेदर्स, और चमड़े खरीदने में चला गया। He skipped his meals, working for hours for each pair of boots. और फिर उन्होंने अपने खाने भी खाना खाना भी छोड़ दिया क्योंकि वो घंटों तक अपने जूते बनाते रहते थे। So this was the story about very touching story. I hope you learn something. Thank you so much for attending this session. See you in the next lesson everyone.
Thank you for attending this session. Do share and subscribe to this channel for more lessons like this. Check out other video lessons by clicking on the video.